नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's Vlog पर। दोस्तों, बारिश के अंदर मैंने अपने मैरीगोल्ड को हटा लिया था, इस वजह से मैरीगोल्ड के जो फ्लावर्स हैं वो ख़राब नहीं हुए हैं, लेकिन आज फिर से बारिश के आसार बन रहे हैं और फिर से मुझे अपने प्लांट्स की शिफ्टिंग करनी पड़ेगी। इस बार पूरे सर्दियों के सीज़न का यही हाल रहा है, रह रहकर बारिश जो है वो हो ही रही है। आज की अपनी इस वीडियो में हम cosmos sensation, कॉस्मोस की जो कि एक वैरायटी है, इसके बारे में बात करेंगे। कॉस्मोस का प्लांट वैसे तो हर सीजन में उगाया जाता है और इसमें फूल भी खूब अच्छे से आते हैं, लेकिन सर्दियों के टाइम पर इनकी जो कुछ वैरायटी होती हैं उनके अंदर खूब अच्छे से फ्लावरिंग होती है और बहुत अच्छे गार्डन के अंदर रौनक लगाते हैं। बात अगर इनकी कलर वैरायटीज़ की करी जाए तो इनमें मेनली पिंक, पर्पल, वाइट और जो है आपको मैरून कलर के फ्लावर्स ज़्यादातर देखने को मिलेंगे। एक इनका येलो कलर आता है कॉस्मोस का, जो कि नॉर्मल कलर माना जाता है, येलो और ऑरेंज, जो कि हर सीज़न में आपको देखने को मिल जाएगा हर किसी के गार्डन में। लेकिन ये cosmos sensation जो होता है इसे ज़्यादातर विंटर के टाइम पर ही उगाया जाता है और इसमें आपको मेनली ये जो कलर दिख रहे होंगे मेरे भी गार्डन के अंदर, वाइट है, पिंक है, पर्पल है। अभी मेरे गार्डन के अंदर मैरून कलर निकल के नहीं आया है। इनके भी फ्लावर्स की पिंचिंग हमको लगातार करनी होती है। जैसे ही फ्लावर्स खिलकर फेड हो जाते हैं तुरंत ही जो है इनकी जो स्टिक निकल के आती है लंबी सी, क्योंकि इनके अंदर जो फ्लावरिंग होती है ये देखिए एक लंबी सी स्टिक के अंदर होती है, तो उस पूरी स्टिक को ही हमको पिंच करके निकाल देना चाहिए, वरना ये भी आपके येलो वाले कॉस्मोस के जैसे, जैसे कि ये छोटा वाला प्लांट जो है ये इसमें येलो कलर के फ्लावर आते हैं सिंगल पेटल के। इसमें आपको मल्टीपल पेटल वाला प्लांट भी मिल जाएगा। तो हमें ऐसे पिंचिंग करके इनको निकालते जाना चाहिए। पिंचिंग करने से जो है शीट नहीं बनाएगा प्लांट और अपना सारा ध्यान फ्लावरिंग पर देगा। बात अगर इस प्लांट की करी जाए तो इसके लिए मिट्टी जो बनाइए वो वेल ड्रेन बनाइए। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत, एक हिस्सा कंपोस्ट और एक हिस्सा कोकोपीट मिलाकर इनके लिए सॉइल मिक्सचर को प्रिपेयर कीजिए। अब आपको लग रहा होगा कि मैं कोकोपीट लेने को क्यों कह रहा हूँ। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत और एक हिस्सा कंपोस्ट मिलाकर भी अच्छी वेल ड्रेन सॉइल बनाई जा सकती है। ये आपका जो प्लांट है ये अपनी मिट्टी के अंदर मॉइस्चर को भी पसंद करता है। जैसे ही मॉइस्चर की हल्की सी कमी हो जाती है तुरंत इसके पत्ते जो है बिल्कुल जो ये पतले पतले से दिख रहे हैं आपको लटक जाते हैं मुरझाकर, और प्लांट पर भी इसका इफेक्ट पड़ता है। इसलिए जो मिट्टी मैं बताने बनाने को कह रहा हूँ, बराबर भाग में मिट्टी, कंपोस्ट, कोकोपीट और जो है गार्डन सॉइल लेकर उसके अंदर मॉइस्चर भी अच्छा होल्ड होगा और मिट्टी भी वेल ड्रेन बनेगी।
तो बात अगर मॉइस्चर की हो ही रही है तो अब बात कर लेते हैं वाटरिंग की। वाटरिंग हमको मिट्टी को चेक करके ही करना है। अगर मिट्टी के अंदर नमी ऑलरेडी बनी हुई है तो फिर हमें पानी देने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर मिट्टी हमारी ज़्यादा सूख जाती है तो फिर पौधे के साथ समस्या होगी। वहाँ पर आपको इसके पत्ते येलो दिखाई देंगे, फ्लावर्स भी जो आएंगे वो जल्दी जल्दी फेड होते रहेंगे। अब अगर बात करी जाए इस पौधे की सनलाइट रिक्वायरमेंट के बारे में, देखिए यहाँ पर मेरे इस पौधे की मिट्टी बिल्कुल जो है भीगी हुई है, लेकिन वहीं दूसरे गमले की जो मिट्टी है वो कुछ कम भीगी है, मतलब उसमें नमी कम है। अब मुझे उसको पानी देने की ज़रूरत है। बात सनलाइट की कर रहे थे, फुल सन लविंग प्लांट है, मिनिमम पाँच से छः घंटे की अच्छी धूप इसको मिलनी चाहिए और अगर पूरे दिन की धूप मिल जाती है तो बहुत अच्छा है। अभी सर्दियों के अंदर इसको आप फुल सनलाइट में रखिए, खूब अच्छे से ब्लूमिंग करेगा। पॉट साइज की रिक्वायरमेंट की बात करी जाए तो मैंने इनको आठ आठ इंच के अंदर, आठ आठ इंच के पॉट के अंदर दो दो प्लांट लगा रखे हैं, लेकिन देखिए कितनी बढ़िया ग्रोथ हुई है और कितनी खूबसूरत फ्लावरिंग इनके अंदर चल रही है। तो पॉट आप आठ इंच से लेकर बारह इंच तक का चूज कर सकते हैं। जितना बड़ा पॉट दे देंगे पौधा उतना बड़ा इनका हो जाता है और वो अच्छा थोड़ा कम लगता है, इस वजह से छोटा पॉट अगर देंगे तो आपके लिए ही कहीं ना कहीं अच्छा होगा। बात अगर कम फर्टिलाइज़र की करी जाए तो कोई बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट वाला प्लांट नहीं है। एक बार लगाकर आप जो कंपोस्ट इनको देते हैं उसी सॉलिड फर्टिलाइज़र से अपना काम चलाता रहेगा। बस आपको पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल पर इनके अंदर लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहना है। बात अगर लिक्विड फर्टिलाइज़र की करी जाए तो उसमें आप इसको आ, सबसे मेन जो है वह आपका मस्टर्ड केक का लिक्विड फर्टिलाइज़र वो ज़रूर दीजिए। ये आपके पौधे के लिए अच्छी फ्लावरिंग को इन्हेंस करने का तरीका है। आप कंपोस्ट का भी लिक्विड फर्टिलाइज़र बनाकर दे सकते हैं। बात अगर किसी फंगस या डिजीज़ की अटैक की करी जाए तो रेयर केसेस में आपके प्लांट पर ये चीज़ देखने को मिलती है। आप नीम ऑयल का स्प्रे करिए और हर दस दिन के अंतराल पर इन पे फंजीसाइड का स्प्रे कीजिए, साफ का या हल्दी का। बस इतनी सी care के बाद आपके गार्डन के अंदर भी कॉस्मोस खूब अच्छे से खिलेंगे। मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.